हेलो फ्रेंड्स, तो फ्रेंड्स इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि द्विक् लवण किसे कहते हैं। फ्रेंड्स द्विक् लवण को इंग्लिश में Double Salt भी बोला जाता है। तो फ्रेंड्स चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। मैं पहले आपको थ्योरी की हेल्प से समझा दूंगा कि द्विक् लवण किन्हें कहा जाता है। तो चलो थ्योरी पढ़ते हैं। वे यौगिक जो विलयन में अपनी पहचान खो देते हैं, अर्थात जो विलयन में सरल आयनों में विभक्त हो जाते हैं, द्विक् लवण कहलाते हैं। इतनी चीज़ का क्या मतलब हुआ फ्रेंड्स, ऐसे यौगिक जिन्हें हम यदि किसी विलयन में घोलते हैं तो वे अपने आयनों में विभक्त हो जाते हैं, इस तरीके के यौगिक को द्विक् लवण कहते हैं। एक बार रिपीट करता हूँ फ्रेंड्स, अगर हमारे पास कोई यौगिक है और हमने उस यौगिक को किसी विलयन में घोल दिया या फिर डाल दिया, कुछ भी समझ लो, तो अगर वो यौगिक अपने आयन, सरल आयनों में विभक्त हो जाता है तो इस तरह का, का यौगिक द्विक् लवण कहलाता है। फॉर एग्जाम्पल पोटाश एलम, जिसको हम फिटकरी भी बोलते हैं, जिसका फॉर्मूला होता है K two S O four into A L two S O four का whole thrice into twenty four H two O. यदि हम पोटाश एलम यानी फिटकरी को पानी में घोलते हैं तो ये अपने आयनों में विभक्त हो जाती है। किस किस में, तो K plus, S O four two negative और ए एल थ्री पॉजिटिव। तो इसलिए हम पोटाश एलम यानी फिटकरी को, फिटकरी को एक द्विक् लवण बोलते हैं। कहने का मतलब क्या है, कोई ऐसा यौगिक जो जल में या फिर किसी अदर विलयन में घुलने पर अपने सरल आयनों में विभक्त हो जाता है, तो इस प्रकार के विलयनों को दिक, तो इस प्रकार के यौगिकों को द्विक् लवण कहते हैं। अतः यह एक द्विक् लवण है, मतलब कि पोटाश एलम अपने इन आयनों में विभक्त हो गया जल में घुलने पर, इसलिए हम कहेंगे अतः पोटाश एलम एक द्विक् लवण है। फ्रेंड्स अगर आपको वीडियो पसंद आए तो फ्रेंड्स वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। फ्रेंड्स अगर आपको मुझसे कोई क्वेश्चन पूछना है तो डिस्क्रिप्शन में इंस्टाग्राम अकाउंट की लिंक मिल जाएगी, इंस्टाग्राम पर मुझे फॉलो कर लो, वहाँ पर मुझसे अपने क्वेश्चन पूछ लो। Thank you for watching.